कि हैं आप सभी का फिर से टीविल कोचिंग के इस यूटूब परिवार में बहुत-बहुत सा अगत है दोस्तों मॉर्निंग में हमने एक आपको वीडियो फ्रवाइड काया था जिसमें कुछ क्यूस का का जो डिस्क्रातै को उसमें परेंट कुछन था बहुत-फिल पूर्वाइड गए-जिसमें वोर लेके CryCow ने से काफी कॉछन को में देखंगेंगा आधा जुछ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आपके तब ही जाएगा ओके चलिए शुरू करते हैं आपके पास कोच्चन दिख रहा होगा इसकीन पे ओके यहाँ पे यह वाला कोच्चन जो है यह वाला किसी भी प्रिवियर सेयर में नहीं पूछा है लेकिन हमको यह कोच्चन काफी अच्छा लगा थोड़ा इससे कुछ अधर किलियर हो जाए उसके लिए भी हम कोच्चन को लेकर आए हैं आप इस सब्सक्राइब अब बढ़ते हैं आप इसको जो है हम लोग आगे बढ़ाएंगे अब देखिए हम इसको क्या कर सकते हैं इसको तो हम कल शुरूनिंग में बताया थे किजितना सरल हो सके वोश्चन को ज को हम जितना हो सके जितना हो सके उतना आसान करने का पर्यास करते हैं और पर भी नहीं निकल पाइगा इसके अंदर जो भी संख्या होगा वह बाहर नहीं निकल पाएगा आगे देखिए जरूर समझ आएगा पलस है रूट अनर बीस है तो इसमें क्या कर सकते हैं दो गूने पांच कर सकते हैं पलस और रूट अनर चालिस है तो इसमें क्या कर से आगे बढ़ते हैं यहां पंदर है उपर तो बार एक ही संख्या के रूप में तो वह बाहर आ जती है यह संख्या के रूप में तो यह दो को संख्या है एक दो बार यह रिपीट हुआ है तो एक हो बाहर यह दो आपको समझ में आ रहा होगा इसके बाद एक बार और हम इसको भाघ करेंगे इसके बाद माइनस मेऄ रूट रॉट रॉफ कारेंगे हम लोग सौल करेंगे ऑं कि यह सा है तो एक जैसा इसको एड्ड करलेंगे तो है ढूंद awakening कितना अधिर अधिन हो जाएंगा और उसके बाद देखिए यहाँ पे दूरूट पांच माइनस मूर्न पांच और मैनस मेजींगा ऐनके बचेगा Kaiser माइनस में थीरी रूट फाइब बचेगा आपको बच गया अब यहां से आप क्या कर सकते हैं यहां से आप तीन कमपन ले सकते हैं यहां पर 15 हो गया बटा में थीरी कमपन ले जिएगा तो रूट अंडर 10 माइनस में रूट अंडर 5 हो जाएगा तीन पहुचे पॉंद्र पांच बार में केंसील आप बचा आपका पांच बटा रूट अंडर 10 माइनस रूट अंडर 5 इतना ही बचा अब क्या किजिए इसका ह नीचे बाला जो सिंबल होता है इसके उल्टा यानिके जो घटाव रहेका तो घटाव से उपर निशा दोनों में बुणा कर दियता है तो हर परिमे करन कर देंगे रूट अंडर 10 माइनस है तो पॉलस में रूट अंडर 5 हो जाएगा और नीचाहूं रूट अंडर 10 आम फैलू जो है एक ही हैना चाहिए जन्सिलाप जाएगा तो उप्ता ही ना आएगा इसलिए दोनों ऊपर नीचा एक ही जो है वैलू से भूनना करेंगे हर परीमेकरण में ओके तो आई होप कि आपको हर परीमेकरण का मेतर समझ में आ गया वोगा अब इसको आगे जाहते हैं तो यह क्या वजाएंगा नाइक फाइफ भूट अटेन फ्लस दॉट अनठ थाइफ हो गया अब यह देखिये बीचा बचाई आपका है एक बार एक बर एक बार यह प्लस बी एक पर जो जूट रहा है एक बर घ्ट रहा है एक यह किस पर में आरा इये पिती में यह माइनस बी के फॉर्म मेरा आएके नहीं अब जब इस फॉर्म में आता है तो क्या निखते है अब देखिते हैं आप थोड़ा यहाँ पे अब लोग इसको लिख लेते हैं यहां पर इसके लिए अब क्या हो सकता है यह फाइफ रूट अंडर टेन है माई पॉलस में क्या हो जाएगा रूट का स्क्वाइर होगा तो यह आपको समझ में आ रहा होगा यह माइनस में 5 होगा अब यहां पर बचा आपका 5 इंटू रूट अंडर 10 आपको दीख रहा होगा जी आंसर क्या बच रहा है रूट अंडर टेन और रूट अंडर फाइफ जो की ओप्षन क्या है ऑप्षन में नहीं न दिया तो यहाँ पे एक बार और इसको कमन रेंगे कमन क्या ले सकते हैं हम तो यहाँ पे हम लोग कमन क्या ले सकते हैं इसे जब कमन नगे हैं तो क्या होगा रूट अधनर फाइफ शर्प ँमें आप आपको समय ने आ रहा हुँका सिर्फ वान यान एक रूट म्शांस इन्टूब क्या रूट उप्सिंट आप और पॉलस रूट अंडर टू ऑप्सन नमर सी इस करेक्ट एंसर फोर दिस कोचन हो जाएगा तो यह थोड़ा सा लॉंग था लेकिन इसमें काफी ज्यादा मैथर वेगरा था इसलिए हमको इसको बताने का जो है पर्यास था कि आप इससे भी कुछ कॉंसेट वेगरा किलियर कर सके इसमें कंसेट यहीं क्लियर करना था कि आपको रूट के अंदर भी जो रहेगा यह रूट के अंदर जो है उसको कैसे हम लोग तोर कर बाहर कर सकते हैं यह बताना था उसके बाद हर परिमेकरन बताना था कि हर परिमेकरन कैसे करते हैं तो इसको थ्वासा और समझते हैं चलि नहीं जा सकता है दो टिम भागों में कि उसको उसमें से एक को एक संख्या को बाहर निकाला सके उस तरह से बातन नहीं पर टेन को इसी तरह छोड़िए औ seeing गने earliest chapter 44- Raj precedes अब इसको क्यों क्यों लीखे क्यों कि इसमें एक बार- दो हुआ हो रहा है इसलिए हम लोग इसको भी तोड़ दिये अब सास्टी सिंफल बनाए तो यहां पर निकल गया और यहां पर निकल गया उसको बात जो है कि इतना आया उसके बाद जो है यह कोमले यहां पर तरफ यानि कि ऊपर नीचा दोनों में कर दिया तो दोनों में गुंड़ा कर दिये तो उसके बात जो भैलू आया आपका यहां पे सिर्फ क्या बचके आया अब आपको यह कोचन समझ में आगया होगा चलिए अगले कोचन की तरा बढ़ते हैं हो कहे के तो सब के हुआ आपन आपन कहाए वाला के वाला कोई नहीं है इसलिए करीर पर जादा ध्यान रख लिएगा चलिए अगले कोचन की तरा बढ़ते हैं 23 नमर कोचन जो है आपका इसकीन पे है यह दि दिया हुआ है आठ गूना दू का पावर एक्स इसकॉल टू पावर जीरो दिया हुआ है तब एक्स कमान एक्स कमान है यानि कि एक्स कमान क्या है और यह कोचन जो है 2015 में पूछा गया है इसके पहले वाला कोचन जो है किसी भी इंट्रेस हीजा में पूछा नहीं था लेकिन थोड़ा सा इसके पहले जो है आप हमारे सारे किलास को देखे यहां पर इसको आसानी से कर सकते हैं यहां पर इसके लिए й c में से x का मान जो है फाइनट करना है अब देखे इतना के लिए आप क्या लिख सकते हैं आठ गूने 2 का पावर एक साई 5 के पावर 0 अप्श डी घुर्ड मतलब एक होगा अब दीखिए आठ को क्या लिख सकते हैं अन्याथा नहीं होगा इसलिए हमको बेश समान करना पड़ा और बराबर में यह एक है तो इसका भी तो बेश समान करना होगा तभी तो जाके एक एक बनेगा तो यहां पर एक है तो दो के पावर जीरो भी लिखेंगे तो अब भी एक आएगा हम कल बताये थे आपको कि किसी क अबभी पावर कितना भी बड़ा संक्या हुआ या एक पर लाख जीरो काह abonnा ऊभी जीरो हो तो उसका जो आउसर आएक आईगान किया और लस बढस्ताइगा शुयारी यह तो माइनस में 3 जो कि यह आपका राइट एंसर होगा और माइनस 3 ओप्षन नमबर ए इस करेक्ट एंसर अफ इस कोचन है तो आई होप कि आपको यह भी कोचन समझ आगया होगा नहीं समझ में आया है एक बार और सम्झाज़ेते हैं हुआ देखिए एक बार और आठ को दू के पावर तीम दू के पावर एकस है दू के पावर एकस पांच के पावर जीरो तो हम दू के पावर जीरो भी लिख सकते हैं क्योंकि इसका भी मान एक होता है दू के पावर जीरो का भी मान एक होता है तो मान कितना और मान कुछ भी कि किजिए लेकिन मान उतना ही आना चाहिए मान उतना ही आना चाहिए तो पास के पावर जीरो मतलब एक दू के पावर जीरो मतलब एक तो इसलिए दू के पावर जीरो डिये अब यहां पे आप क्या कर देंगे ऊपर गुना में पावर को जोड़ देते हैं तो गुना में पाव इसमें 2 लेका आये थे अब देखिए और नंबर सिस्टम से से जो भी कौन्फूजन वेगरा कीएट हो रहा था उस तरह के सारे कौन्फूजन वो हम लोग दूर कर चुके हैं आणके एक जाम के लिए एक जाम के भी विव से जो भी नमवर सिस्टम से इंपोर्टंट न कोचन है वो हम लोग डिसकोस रह चुके हैं आग गएड़ा भी जो है कॉंसेट वेगएड़ा जो है उसका भी हम बीडियो बहुत पहले ही बना दिये हैं प्ले लिस्ट में है होगा उसको आप देख लीजेगा ये नहीं देखें तो ये तो पिर्फेस अर का सारे होचन को हम लोग देख रहा है तो टेस गोता कोचन जो है प्रिफेस कर लिए अब इसके बाद जो है कुछ आक्रिती वाले कोचन को हम लोग कल पढ़ेंगे और आप देखकर कोचन को देखकर अनुमान लगा सकते हैं कि हाँ प्रिवियोस एर में आया है अगर प्रिवियोस एर को सेट मारे है या थोरा सा भी इंट्रेंस लगाए है दिमाग लगाए है आई टी आई के इंट्रेंस एक्जाम के पेपर के थ्रू पेपर के परती ओके तो चलिए मिलते हैं अगले दीन अगले दीन नेक्स्ट टॉपी के साथ तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद जय ही जय भारत